तो यार देखो, आजकल के जमाने में ना भाई मुझे बी आर रैंक और सी एस रैंक की इज्जत थोड़ी सी खत्म होती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि आजकल के लोग कस्टम खेलना कुछ ज्यादा ही पसंद करते हैं और लोगों को कस्टम ज्यादा पसंद आने का शायद एक ही रीजन है, जिसका नाम है अनलिमिटेड ग्लू वॉल। और मेरी फ्रेंड लिस्ट में भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि बहुत ज्यादा कस्टम खेलना पसंद करते हैं, इसीलिए मैंने उनका नाम भी कस्टम ही रख दिया है।
भाई कस्टम बनाना यार, कस्टम खेलेंगे भाई, बनाना।
अच्छा।
भाई कल ही तो बनाया था, अब सारे खत्म हो गए, अब एक भी नहीं बचा।
सब ठीक ठाक है, वेरी गुड।
अरे एक बार चेक तो कर, क्या पता एक दो पड़े हो।
हमको सिखा रिया है।
भाई तेरी कसम यार एक भी नहीं है, कल बनाया तो था यार मैंने, ले तेरे लिए चेक भी कर लेता हूँ।
अच्छा।
एक भी नहीं है भाई, एक भी नहीं बचा। होता तो मैं पक्का बनाया था भाई, झूठ थोड़ी बोलूंगा तेरे से। और अगर मैं सभी लोगों की बात करूं तो भाई आप लोगों को कुछ लोग बोलेंगे कि यार अभी ना सीएस रैंक खेलने का मन नहीं कर रहा, बाद में खेलूंगा। और वैसे ही कुछ बोलेंगे कि यार अभी ना बीआर रैंक खेलने का मन नहीं कर रहा, बाद में खेलूंगा। लेकिन आप लोग मुझे एक भी ऐसा प्लेयर दिखा दो जो बोल दे कि भाई अभी कस्टम खेलने का मन नहीं कर रहा, बाद में खेलूंगा। मैं कह रहा हूँ है ही नहीं ऐसे लोग, मतलब चाहे बंदा ट्यूशन जाने के लिए लेट हो जाए लेकिन कस्टम तो खेल के ही जाएगा।
शाबाश बेटा।
तो देखो हमारे फ्री फायर में ना वैसे तो काफी ग्लू वॉल टेक्निक्स है जो कि बहुत ज्यादा फेमस है, जैसे कि भाई सिटअप ग्लू वॉल हो गई या फिर बैक रन ग्लू वॉल है ना, जो कि मतलब बहुत तगड़े तगड़े प्लेयर्स यूज करते हैं। और एक और तरीके की टेक्निक होती है जो कि इन सभी से बहुत ज्यादा फेमस है, जिसका नाम तो खैर मुझे नहीं पता क्या है, लेकिन इस टेक्निक को फ्री फायर के जो बड़े बड़े होते हैं ना, जो नूब, वो यूज करते हैं। और वो दिखने में कुछ इस तरीके की होती है, मतलब वो बंदे पहले ग्लू वॉल अपनी जेब से निकालते हैं, फिर उसके बाद लगाते हैं और ग्लू वॉल लगाने के बाद थोड़ा सा सिटअप भी कर देते हैं। तो देखो आज की इस वीडियो में मैं आपको बैक रन ग्लू वॉल की एडवांस्ड लेवल की सीक्रेट ट्रिक बताऊंगा, जो कि डायरेक्ट pagal m10 से मुझे पता चली है, मेरा मतलब उसका गेम प्ले देखकर मुझे पता चली है। तो perfect back run gloo wall लगाने के लिए आपको सबसे पहले अपनी सेटिंग्स में थोड़े से चेंजेस करने पड़ेंगे। तो ज्यादा कुछ नहीं करना, बस आपको सबसे पहले आकर अपने लेफ्ट फायर बटन को तो ऑन कर ही लेना है, क्योंकि भाई ये जो बड़े बड़े प्लेयर्स होते हैं ना, ये टू फिंगर में तो खेलते नहीं है, ये सब थ्री फिंगर या फिर फोर फिंगर खेलते हैं, और कोई कोई तो भाई अपनी दस की दस उंगलियों से खेलने लग जाता है। और वैसे भी फास्ट ग्लू वॉल जो है वो लेफ्ट फायर बटन से ही लगती है, तो अगर आपको टू फिंगर में भी बहुत ज्यादा fast back run gloo wall लगानी है तो इसको तो ऑन कर ही लेना, और थोड़ा सा इसका साइज भी बड़ा ही रखना, क्योंकि बैक रन ग्लू वॉल लगाने के लिए इसके ऊपर काफी बार टैप करना होता है। और साथ ही में जंप वाले बटन का भी साइज बड़ा कर लेना। उसके बाद ये सारी सेंसिटिविटी को आप लोग बिल्कुल हंड्रेड पर ही कर लेना, क्योंकि भाई बैक रन ग्लू वॉल लगाने के लिए स्क्रीन की मूवमेंट काफी ज्यादा करनी पड़ती है, या फिर आप लोग थोड़ी डीपीआई बढ़ा सकते हो तो वो भी बढ़ा लेना। तो अब बात करते हैं अपने मेन स्टेप की, कि आप लोगों को बैक रन ग्लू वॉल एकदम इजिली और काफी फास्ट कैसे लगानी है। तो इसके स्टेप तो भाई वैसे बहुत ज्यादा सिंपल होते हैं, लेकिन अगर आपने इन स्टेप को सही तरीके से फॉलो नहीं किया तो आप लोग ज्यादा फास्ट नहीं लगा पाओगे। तो मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना है। आपको सबसे पहले जाकर एक ग्लू वॉल खरीद लेनी है।
कुछ भी।
और उसके बाद आप लोगों को ये मान लेना है कि ये जो मैंने ग्लू वॉल लगा रखी है, यहाँ से मेरा एनिमी मेरी साइड आ रहा है और मेरे को इस साइड भागना है back run gloo wall लगाते हुए। फिर उसके बाद आपको सबसे पहले अपने स्प्रिंट वाले बटन से भागना है, ठीक है। उसके बाद आपको अपने ग्लू वाले बटन और जंप वाले बटन पर एक साथ क्लिक करना है। मतलब जंप वाले बटन को आपको ग्लू वाले बटन के बाद क्लिक करना है, लेकिन इंस्टेंटली क्लिक कर देना है, मतलब एक के बाद एक क्लिक करना है लेकिन जल्दी से। उसी के जस्ट बाद आपको अपनी स्क्रीन को राइट से लेफ्ट की साइड पे ड्रैग करना है और लेफ्ट फायर बटन से टैप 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 करके ग्लू वॉल लगा देनी है। मतलब स्क्रीन को राइट से लेफ्ट की साइड ले जाना है, उसके बाद टैप टैप टैप। और फिर उसके बाद वाला जो स्टेप होता है वहीं पर 99% लोग फंस जाते हैं, तो आपको यहाँ पर फंसना नहीं है। तो जैसे ही आपको ग्लू वॉल लगाने के बाद ऐसा लगे कि अब आपके कैरेक्टर के पैर जो है वो नीचे टच होने वाले हैं, तो आपको उससे थोड़ा सा पहले ही अपनी स्क्रीन को वापस से लेफ्ट से राइट की साइड पे ड्रैग कर देना है। और फिर आपको इसी चीज को लूप में करते रहना है, मतलब आपको अपनी स्क्रीन को पीछे की साइड ले जाना है जंप करते हुए, फिर उसके बाद वहां पे ग्लू वॉल लगानी है। और फिर जब आपको लगे कि आपका कैरेक्टर नीचे आने वाला है तो आपको उससे थोड़ा सा पहले अपनी स्क्रीन को वापस से आगे की साइड ले जाना है। और ज्यादातर लोग ना भाई स्क्रीन को रोटेट करते हुए फंस जाते हैं, मतलब वो लोग बस टैप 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 करते रह जाते हैं, जिससे कि उनका कैरेक्टर रुक जाता है और back run gloo wall भी सही से नहीं लग पाती। तो मैं आपको इसके स्टेप एक बार दोबारा बता देता हूँ। तो सबसे पहले भागना है, उसके बाद जंप वाले बटन और ग्लू वाले बटन पर क्लिक करना है इंस्टेंटली, और फिर उसके बाद स्क्रीन को रोटेट करते हुए पीछे की साइड ले जाना है और टैप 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 कर देना है। और फिर जब आपको लगे कि अब आपका कैरेक्टर जो है वो नीचे आने वाला है तो आप लोगों को दोबारा से अपनी स्क्रीन को घुमा देना है और इसी चीज को आपको लूप में करते रहना है, मतलब जंप रोटेट फिर टैप। लेकिन भाई एक चीज का भी जरूर ध्यान रखना कि आपका जो कैरेक्टर है वो back run gloo wall लगाते लगाते कहाँ पे जा रहा है, कहीं पता चले कि ग्लू वॉल लगाते लगाते जोन के बाहर चले जाओ। और मैं इसको और ज्यादा फास्ट करने की एक और ट्रिक बताता हूँ, लेकिन वो ट्रिक आप लोग जब भी अप्लाई कर पाओगे जब आपका जो जंप वाला बटन है और लेफ्ट फायर बटन है वो लेफ्ट साइड में होगा, अदरवाइज आप लोग नहीं कर पाओगे। तो जब आप लोग अपनी स्क्रीन को रोटेट करते हो राइट थंब से पीछे ले आने के लिए, तो पीछे ले आने के बाद आपको अपने राइट थंब को स्क्रीन से हटाना ही नहीं है। और फिर जब आप लोग दोबारा आगे की साइड लाओगे स्क्रीन को तो दोबारा उसी अंगूठे से आगे की साइड लाना है, क्योंकि अगर आप अपने अंगूठे को हटा दोगे स्क्रीन से तो दोबारा स्क्रीन को आगे लाने के लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसीलिए हाथ को हटाना मत, स्क्रीन पर ही रखना। और बस अपने अंगूठे को राइट से लेफ्ट और लेफ्ट से राइट ड्रैग करते रहना बिना उसको हटाए। लेकिन वही है कि जिसका जंप बटन और left fire button left side में होगा वही कर पाएगा इस चीज को। और जब आप लोग अपने एनिमी से बच के back run gloo wall लगा के भाग रहे होते हो तो उस टाइम पर आपका एनिमी ये सोचता है कि भाई ये बंदा ना अब बस ग्लू वॉल ही लगाता जाएगा, ये बंदा अब बिल्कुल भी फायर नहीं करेगा। तो इसीलिए आपको सिर्फ ग्लू वॉल ही नहीं लगानी, आपको कभी कभी ग्लू वॉल छोड़ के एकदम से फायर भी कर देना है, जिससे कि आपका एनिमी एकदम शॉक हो जाएगा। वो बोलेगा कि भाई अभी तो ये ग्लू वॉल लगा रहा था, अब एकदम से फायर कर दिया, वाह। और ये back run gloo wall आपके वन we one में तो भाई बिल्कुल भी काम नहीं आने वाली, क्योंकि भाई वन we one में क्या ही लगाओगे यार back run gloo wall, मतलब यार पूरे मैच में एक ही एनिमी है, उसके लिए भी इतनी मेहनत करके ग्लू वॉल लगाए। तो ये आपके उस मैच में ज्यादा काम आएगी जिस मैच में ज्यादा प्लेयर होंगे, जैसे कि टू we to हो गया, थ्री we three हो गया, या फिर four v four, one v two, four v six, three v six, one v four, two v four, four v five, three v five.
अरे बस कर भाई, ओ पागल कर दिया।
और भाई आज की इस वीडियो का लाइक है मैं सिर्फ और सिर्फ एक लाइक का, मतलब आप सभी से मुझे एक एक लाइक चाहिए। और भाई आपको आज की इस वीडियो को तो भाई शेयर करना ही करना है, मतलब यार करना ही करना है यार शेयर, मैं नहीं भाई करना ही है भाई, शेयर करो। और प्लीज यार आप लोग सब्सक्राइब भी कर देना। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।